दोस्तों WordPress पे वेबसाइट क्रिएट करने के बाद अब आपको ज़रूरत है plugins install करने का और थीम सिलेक्ट करने के लिए, क्योंकि दोस्तों थीम सिलेक्ट करके और कुछ plugins को यूज करके आप अपने वेबसाइट को एक प्रोफेशनल वेबसाइट बना सकते हैं, एक अलग ही डिज़ाइन दे सकते हैं, लुक चेंज कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हम इसी के बारे में बात करेंगे कि आपको कौन-कौन सा इम्पोर्टेंट plugins है जिसे आपको install करना है और थीम आप कैसे install कर पाएंगे, कैसे डाउनलोड कर पाएंगे। तो चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट। स्टार्ट करने से पहले मैं यही बोलना चाहूँगा, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक करना ना भूलें, ताकि ऐसे ऐसे वीडियो आपको मिले सबसे पहले। दोस्तों सबसे पहले तो अपने WordPress में लॉगिन हो जाएंगे और आपको डैशबोर्ड पे आ जाना है। डैशबोर्ड पे आने के बाद लेफ्ट हैंड में आपको plugins का ऑप्शन मिलेगा, सिंपली इस पे क्लिक कर देना है। क्लिक करेंगे, नीचे आपको मिलेगा इंस्टॉल्ड plugins, इस पे क्लिक करेंगे। आपके डैशबोर्ड में जितना भी plugins पहले से इंस्टॉल होगा सब कुछ आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। अब आपको यहाँ पे सारे को सिलेक्ट करना है और सिंपली इस पे क्लिक करेंगे और डिलीट को सिलेक्ट करेंगे और अप्लाई पे क्लिक कर देंगे। यहाँ से ओके कर देंगे, कंफर्म कर देंगे, क्योंकि पहले से जो भी plugins है उसे हमें डिलीट कर देना है। यहाँ पे आप देख पाएंगे सारे plugins डिलीट हो चुका है, लेकिन एक यहाँ पे रह चुका है क्योंकि ये पहले से डीएक्टिवेट नहीं था। सबसे पहले आपको डीएक्टिवेट करना पड़ेगा, इसके बाद ही डिलीट हो पाएगा। आप देख पाएंगे इसे भी हमने डीएक्टिवेट कर चुका हूँ। सिंपली यहाँ से डिलीट पे क्लिक करेंगे, ओके करेंगे, ये plugins भी डिलीट हो जाएगा। अब हमें नया plugins install करना है और कौन सा इम्पोर्टेंट है हमें install करने के लिए वो देख लेते हैं। सिंपली यहाँ पे ऐड न्यू पे क्लिक करना है। ऐड न्यू पे क्लिक करने के बाद और सबसे पहले देख लेते हैं लिस्ट कि हमें कौन-कौन सा plugins install करना है। हमारे लिस्ट में यहाँ पे सात plugins है, जिसमें फर्स्ट नंबर पे ऑप्टिमाइज है। सिंपली इसको करेंगे कॉपी। कॉपी करने के बाद आ जाएंगे डैशबोर्ड पे और यहाँ पे आपको, आप यहाँ पे ध्यान रखेंगे ऐड न्यू पे क्लिक करना है और इसके बाद सर्च बार पे क्लिक करके पेस्ट करना है। पेस्ट करेंगे आपको आ जाएगा कुछ इस तरह का देखने को मिलेगा plugins. सिंपली आपको इंस्टॉल now पे क्लिक कर देना है और इंस्टॉल कर लेना है। इस plugin से हमें ये फ़ायदा होने वाला है, जो भी आप इमेज अपलोड करेंगे अपने वेबसाइट पे उसको ऑप्टिमाइज करेगा और आपका वेबसाइट का स्पीड बनाए रखेगा। सिंपली इंस्टॉल हो चुका है। अब आप दोबारा से यहाँ पे आते हैं और देखते हैं। इन सारे plugins का नाम मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आप चाहें तो वहाँ से कॉपी पेस्ट कर सकते हैं।
सेकंड में है क्लासिक एडिटर, सिंपली इस पर कॉपी करेंगे इसको और डैशबोर्ड पे जाएंगे, यहाँ पे पेस्ट करेंगे। पेस्ट करने के बाद आ जाएगा क्लासिक एडिटर। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं, इंस्टॉल now पे क्लिक करेंगे, इंस्टॉल होना स्टार्ट हो जाएगा। फिर से चलेंगे नोटपैड पे और यहाँ पे है तीन नंबर में कंटेक्ट फॉर्म सेवन, सिंपली इसको भी करेंगे सिलेक्ट। सेलेक्ट करने के बाद दोबारा से चलेंगे अपने डैशबोर्ड पर और सर्च बार पे क्लिक करेंगे, सेलेक्ट करेंगे, पेस्ट करेंगे। पेस्ट करने के बाद आपको देखने को मिलेगा इस वाले plugins को इंस्टॉल now पे क्लिक करना है। कुछ इस तरह का देखने को मिलेगा कंटेक्ट फॉर्म सेवन, इस पे इंस्टॉल now पे क्लिक करके इंस्टॉल कर लेंगे। दोबारा चलेंगे नोटपैड में और आपको यहाँ पे चार नंबर में है रैंक मैथ, ये आपको डाउनलोड करना ही है क्योंकि आप जो भी आर्टिकल लिखेंगे उसको एसईओ करने में और रैंक में लाने में ये plugins मदद करता है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। दोबारा से आएंगे, यहाँ पे पेस्ट कर दूंगा। पेस्ट करने के बाद आपको देखने को मिलेगा यहाँ पे रैंक मैथ, सिंपली आपको इंस्टॉल now पे क्लिक करके इसे भी इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद दोबारा से चलेंगे नोटपैड पे और यहाँ पे देख लेते हैं add to any share button, इसको आपको इंस्टॉल कर लेना है। ये आपको वहाँ पे काम करेगा जिस थीम में शेयर बटन नहीं है, वहाँ पे आप शेयर बटन लगा सकते हैं, शेयर का ऑप्शन लगा सकते हैं कि आपका जो भी आर्टिकल है कोई भी बंदा कहीं भी शेयर कर सके बिना लिंक कॉपी किए, डायरेक्ट व्हाट्सएप या फिर मैसेज या फिर Instagram, Facebook, कहीं चाहे जहाँ चाहे वहाँ पे शेयर कर सके। सिंपली यहाँ चलेंगे डैशबोर्ड में, यहाँ पे पेस्ट करेंगे। पेस्ट करने के बाद और ये आ जाएगा add to any share button, आप यहाँ पे देख पाएंगे। सिंपली यहाँ इंस्टॉल now पे क्लिक करके इसे भी इंस्टॉल कर लेना है। फिर चलेंगे नोटपैड में और यहाँ पे के के स्टार रेटिंग, आपको इसको डाउनलोड कर लेना है। ये ऑप्शनल है, आप चाहे तो तीनों ये डाउनलोड कर सकते हैं या फिर छोड़ सकते हैं, कोई ज़रूरत नहीं है। आप चाहें तो डाउनलोड करें या फिर रहने दें। के के स्टार से आपको ये फ़ायदा होने वाला है, जैसे कि कोई भी आर्टिकल आप गूगल में सर्च करते हैं और डिस्क्रिप्शन के बाद रेटिंग आपको दिखाई देता है कुछ इस तरह से कि इस आर्टिकल पे इतना रेटिंग है, इतना रिव्यू दिया गया है। तो आप इसको यूज करके आप अपने आर्टिकल पे भी रेटिंग लगा सकते हैं, स्टार लगा सकते हैं। तो इसको डाउनलोड करने के लिए सिंपली इसे कॉपी करेंगे, डैशबोर्ड पे जाएंगे, एड न्यू पे क्लिक करेंगे और सर्च बार पे क्लिक करके पेस्ट कर देंगे। पेस्ट करेंगे और आपको इस plugins को डाउनलोड कर लेना है। आप यहाँ पे देख पाएंगे आ चुका है।
कमल खान का बनाया गया है। सिंपली आपको इंस्टॉल नाउ पे क्लिक कर देना है। इंस्टॉल नाउ पे क्लिक करने के बाद ये भी इंस्टॉल हो जाएगा। फिर आएंगे नोटपैड में और यहाँ पे देख लेते हैं तो W P site map page, इसको आपको इंस्टॉल कर लेना है। इससे आपको ये फ़ायदा होने वाला है कि आप जो भी आर्टिकल लिखेंगे आपको एक ही पेज पे देखने को मिल जाएगा। कोई भी व्यूअर्स आता है विजिट करने आपके वेबसाइट पे और अगर साइट मैप पेज पे क्लिक करता है तो आज तक जब वो क्लिक करेगा उसके पहले आप जितने भी आर्टिकल लिख, लिखे होंगे सब कुछ एक ही पेज पे उसको देखने को मिल जाता है और जो आर्टिकल उसको पसंद आए वो, वो रीड कर सकता है। इसको डाउनलोड करने के लिए सिंपली इंस्टॉल नाउ पे क्लिक करेंगे, इंस्टॉल हो जाएगा। ये भी डब्ल्यू पी साइट मैप पेज जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं। अब इसे सारे को एक्टिव करना है। एक्टिव करने के लिए सिंपली आप यहाँ से भी कर सकते थे, पहले जब भी आप जब भी इंस्टॉल किए वहाँ से आप एक्टिव कर सकते थे, लेकिन यहाँ पे आप सिंपली क्या करेंगे, इंस्टॉल्ड plugins पे क्लिक करेंगे और जितना भी आप डाउनलोड किए होंगे, इंस्टॉल किए होंगे, सारे plugins यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। सारे को अब यहाँ पे आपको एक्टिव पे क्लिक करके और सारे plugins को एक्टिव कर लेना है। जैसे मैं यहाँ पे एक एक करके एक्टिव कर देता हूँ सारे plugins को। यहाँ पे अलाउ करने के लिए बोल रहा तो मैं इसको अलाउ भी कर देता हूँ के के स्टार रेटिंग को। और फिर से यहाँ पे आएंगे plugins और इंस्टॉल्ड पे क्लिक करके और भी जितने भी बचे हुए हैं सारे को एक एक करके यहाँ पे एक्टिव कर देंगे। आपको भी ऐसे ही सारे plugins को एक्टिव कर देना है। यहाँ पे कनेक्ट करने के लिए बोल रहा है अकाउंट, तो इसमें बहुत लंबा वीडियो हो जाएगा, इसलिए मैं इसे बैक करता हूँ। इसको आपको कनेक्ट कर लेना है, कोई ज़्यादा लंबा प्रोसेस नहीं है, आप आसानी से कनेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद अब थीम इंस्टॉल करने के लिए सिंपली आपको अपीयरेंस पे क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको थीम पे क्लिक करना है। Themes पे क्लिक करने के बाद आपके WordPress में जितना भी थीम डाउनलोड होगा सारे यहाँ पे दिखाई देगा। और अगर नया थीम डाउनलोड करना चाहते हैं, इंस्टॉल करना चाहते हैं तो ऐड न्यू पर क्लिक करना है यहाँ पे। और ऐड न्यू पर क्लिक करके आपको यहाँ पे बहुत सारे थीम मिल जाएंगे, जो चाहे वो आप यहाँ से इंस्टॉल कर सकते हैं। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं काफ़ी सारे थीम हैं, जो आपको अच्छा लगे वो आप यहाँ से इंस्टॉल कर सकते हैं। इसका प्रीव्यू देखने के लिए आप सिंपली यहाँ डिटेल्स एंड प्रीव्यू पे क्लिक करेंगे और ये थीम आपके वेबसाइट पे इंस्टॉल होने के बाद कैसा दिखेगा आप यहाँ पे देख सकते हैं प्रीव्यू करके। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं कुछ इस तरह के। और इसे आप इंस्टॉल करने के लिए सिंपली इंस्टॉल पे क्लिक करेंगे और यहाँ से एक्टिव कर लेंगे। आपके वेबसाइट पे एक्टिव हो जाएगा। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं इंस्टॉल हो चुका है। सिंपली एक्टिव पे क्लिक करेंगे। एक्टिव पे क्लिक करने के बाद ये एक्टिव हो जाएगा और ये थीम मेरे वेबसाइट पे इंस्टॉल हो जाएगा। अब इसको विजिट करने के लिए सिंपली यहाँ पे आते हैं, विजिट साइट पे क्लिक करेंगे, न्यू टैब में ओपन कर लेता हूँ और यहाँ पे आप देख पाएंगे आ चुका है, कुछ इस तरह का दिखने लगा है। ऐसे ही आप जिसे चाहे उसे आप डाउनलोड कर सकते हैं न्यू एड न्यू पर क्लिक करके, और यहाँ से बहुत सारे आपको थीम मिल जाएंगे जो आप चाहे अपने ब्लॉग या फिर वेबसाइट है उसके हिसाब से आप देख लेंगे कौन सा आपको अच्छा लग रहा, उसको आपको इंस्टॉल कर लेना है। इसके बाद अगर आप कहीं दूसरे जगह से थीम डाउनलोड किए हैं और फाइल इंस्टॉल करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे सिंपली अपलोड थीम पे क्लिक करना है। जैसे कि मैं दोबारा से आपको बता देता हूँ, Themes पे क्लिक करेंगे। थीम पे क्लिक करने के बाद सबसे पहले आपको ऐड न्यू पे क्लिक करना है। इसके बाद आपको यहीं पे देखने को मिलेगा अपलोड थीम। सिंपली इस पे क्लिक करेंगे और यहाँ से आपको चूज फाइल करना है। चूज फाइल करके और जहाँ भी आप थीम का फाइल रखे होंगे उसको आपको सिलेक्ट कर लेना है और सेम वही प्रोसेस है, इंस्टॉल नाउ करेंगे, एक्टिव करेंगे, एक्टिव हो जाएगा। ऐसे करके आप थीम भी अपने WordPress पे इंस्टॉल कर सकते हैं और अपने वेबसाइट को एक नया लुक प्रोवाइड कर सकते हैं और कस्टमाइज कर सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो में इतना ही। आई होप ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल हो। अगर ये वीडियो आपके लिए थोड़ा सा भी हेल्पफुल हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना कभी ना भूलें, ताकि ऐसे ऐसे वीडियो आपको मिले सबसे पहले।